भारत के महान योगियों ने हल से प्रेरणा लेकर हलासन नाम के आसन की रचना की। जैसे हल कठोर से कठोर जमीन को मुलायम बना सकता है, वैसे ही हलासन शरीर को अत्यंत लचीला बनाता है, विशेषकर रीढ़ की हड्डियों को। हलासन करने के लिए सबसे पहले पीठ के बल लेट जाएं। श्वास लेते हुए इस तरह पैरों को ऊपर की ओर उठाएं और श्वास छोड़ते हुए पैरों को सर की तरफ लाएं और वहां पर पैरों को टिका दें। इस अवस्था में श्वास लेकर और छोड़कर सहज स्थिति में बने रहें। जितने देर आप सहज स्थिति में बने रह सकते हैं। धीरे से सामान्य स्थिति पे आ जाएं। केवल इस आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो इसे पांच बार तक करें। अन्य आसनों के साथ इसे एक या दो बार करना पर्याप्त होगा। जिन लोगों को ध्यान लगाना आता है वे विशुद्धि चक्र पर अपना ध्यान लगाएंगे। हलासन करने के बाद विश्राम अवश्य करें। हलासन करने के बाद विश्राम की जो सबसे अच्छी स्थिति मानी जाती है वह शवासन की है। हलासन कर लेने के बाद चक्रासन अवश्य करें। चक्रासन हलासन का उपासन भी माना जाता है।